Hello friends, welcome to Trendline Stocks. Infosys Limited. देखिए INFOSYS लिमिटेड पर भी आप लोगों ने मेरे से एक व्यू मांगा था जिसके ऊपर मैं आज एक सेपरेट वीडियो बना रहा हूं और I think INFOSYS के ऊपर हम लोग बहुत टाइम बाद वीडियो बना रहे हैं। तो IT sector का जियांट है ये एंड अगर आप देखें आ, किसी से आप पूछें कि एनएससी के ऊपर कौन सा ऐसा स्टॉक है जो आए दिन अपना 52 वीक हाई लगाता रहता है, तो मुझे ऐसा लगता है कि देखिए INFOSYS एक ऐसा स्टॉक होगा जो पिछले काफी लंबे टाइम से आ, हर एक नए दिन आपको नया 52 वीक हाई लगाता हुआ मिलता है। 509 रुपए के इसके लेवल्स थे मार्च 2020 में और आज की तारीख में ये स्टॉक 1730 रुपए पर आके खड़ा हुआ है। तो देखिए यहाँ पर INFOSYS लिमिटेड के ऊपर मैं आपको टेक्निकल व्यू देने जा रहा हूं, किस तरीके का चार्ट स्ट्रक्चर है इसका, लेकिन उससे पहले एक और चीज मैं आपको बता देता हूं कि आज एक इंपॉर्टेंट न्यूज INFOSYS के अंदर आई है जो काफी सारे बेसिकली मीडिया हाउस के वेबसाइट्स पर पब्लिश हुई है। उसका इंपैक्ट कल पड़ेगा या नहीं पड़ेगा इसका तो मैं नहीं जानता, लेकिन क्योंकि ये वीडियो मैं INFOSYS को लेके डेडिकेटेडली इसी स्टॉक पर बना रहा हूं तो वो न्यूज भी आपको दिखाना आ, मेरे ख्याल से सही होगा, क्योंकि इसका इंपैक्ट जरूर कहीं ना कहीं हो सकता है कल पड़े, कोई गारंटी नहीं है। Finance Ministry summons Infosys MD and CEO Salil Parekh to explain non resolution of IT portal glitches. हुआ क्या है मैं आपको बताता हूं। 7 जून 2021 को इनकम टैक्स डिपार्टमेंट ने, इनकम टैक्स मिनिस्ट्री ने बेसिकली एक नया पोर्टल लॉन्च किया था इनकम टैक्स ई फाइलिंग को लेके, एंड वो जो पूरा पोर्टल है वो 2019 से लेके 2021 तक INFOSYS ने उसको डिजाइन किया है। इनफैक्ट 164 करोड़ रुपए का पेमेंट भारत सरकार INFOSYS को कर चुकी है उस नए पोर्टल के डेवलपमेंट में। लेकिन एक्चुअली जब से वो पोर्टल लॉन्च हुआ है तकरीबन ढाई महीने हो चुके हैं, हर दिन उसके अंदर कोई ना कोई टेक्निकल ग्लिच आता है। यानी कि आप अगर उसके अंदर प्रोफाइल भी अपडेट करने जाते हैं तो भी प्रोफाइल अपडेट नहीं हो पाती, फाइलिंग की बात तो बहुत दूर की है। अब जब ये सारी सिचुएशन चल रही थी तो यूजर्स ने उसके स्क्रीनशॉट लेकर इनकम टैक्स इंडिया को ट्वीट किए। बहुत दिनों से ये सारी चीजें चल रही थी, तो अब फाइनली एक स्ट्रिक्ट एक्शन लेते हुए मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस ने आ, समन किया है Shri Salil Parekh MD and CEO Infosys को कल यानी 23 अगस्त 2021 को to explain to honourable finance minister as to why even the 2.5 months since launch of new e filing portal glitches in the portal have not been resolved. अभी तक क्यों ये सही नहीं किए गए हैं? देखिए वैसे तो स्टॉक प्राइस से इसका खबर का कुछ ज्यादा लेना देना नहीं है, टेक्निकल ग्लिचेस जो होते हैं वो कई बार आते रहते हैं एंड ये सारी कंपनीज जो होती हैं ये इसमें बहुत एक्सपर्ट हैं।
मुझे लगता है कि देखिए within matter of days इसको जरूर सॉर्ट आउट कर लिया जाएगा। लेकिन क्योंकि आजकल हमारा जो स्टॉक मार्केट है वो ऐसी न्यूज को लेके, र्यूमर्स को लेके या किसी भी नए डेवलपमेंट को लेके बहुत ज्यादा सेंसिटिव है, तो हो सकता है एक नेगेटिव इंपैक्ट इस स्टॉक के ऊपर आपको देखने को मिले कल की ट्रेडिंग सेशन में, यानी कि मंडे को। फिलहाल देखिए यहाँ पर मैं अपना टेक्निकल व्यू आपको दिखा रहा हूं, क्या कुछ यहाँ पर दिखाई दे रहा है। तो देखिए 18 अगस्त 2021 को इसने अपना नया 52 वीक हाई लगाया था सत्रह सौ पचपन रुपए पचास पैसे का, नौ सौ बारह रुपए का इसका 52 वीक लो 1 सितंबर 2020 का। सिक्योरिटी वाइज डिलीवरी पोजीशंस आपको दिखाएं तो 63% अप्रोक्सीमेटली यहाँ पर परसेंटेज ऑफ डिलीवरी आपको आते हुए दिखाई दे जाएगी। अब ये है देखिए डेली चार्ट्स INFOSYS के, यहां आप क्लियरली देख पा रहे हैं कि एक ब्रेकआउट जो इस स्टॉक के अंदर आया था बेसिकली 4 जून के बाद में, वहां से देखिए इस स्टॉक ने तकरीबन चौदह सौ रुपए के लेवल से जर्नी शुरू करी थी और चौदह सौ रुपए के लेवल से जर्नी शुरू करने के बाद में इसने फिर वापस पीछे मुड़ के नहीं देखा। थोड़ा सा रिट्रेसमेंट आपको यहां पर जून एंड में आते हुए दिखाई देगा, जब बहुत हल्का सा मिनिमल रिट्रेसमेंट इसने लिया था एंड अगेन वापस से एक बेस बनाकर इसने अपनी जर्नी को कंटिन्यू किया। तो अगेन यही सिचुएशन इस स्टॉक के अंदर है। टेक सेक्टर एक देखिए ऐसा सेक्टर है जिसको सपोर्ट है यूएस का, एंड ओवरऑल अगर आप सिचुएशन देखेंगे तो इस कोरोना पैंडेमिक के टाइम पे टेक कंपनीज ही सबसे भरोसेमंद सेक्टर निकल के आया है। पहले एक फार्मा सेक्टर था जिसमें सबसे ज्यादा पैसा लगा, लेकिन इस साल 2021 में फार्मा सेक्टर के अंदर वीकनेस हमें देखने को मिल रही है पिछले एक क्वार्टर से। अब IT देखिए एक ऐसा सेक्टर है जो कॉन्टिन्यूअसली रनिंग है, कॉन्टिन्यूअसली चलता जा रहा है एंड इनकी जो डिमांड है, इनके जो कस्टमर बेस है, क्लाइंट बेस है, वो भी लगातार बढ़ रहा है। क्योंकि अब जो कंडीशन है ओवर दी, अगर हम बात करें पूरे ग्लोब की, तो जितना ज्यादा IT का यूज इस वक्त हो रहा है उतना पहले कभी नहीं हुआ था। या फिर आप ये कह दीजिए कि देखिए जितना आज की तारीख में यूज हो रहा है उतना हम लोग 5 से 10 साल बाद एक्सपेक्ट कर सकते थे। तो ये जो क्वांटम इंक्रीज हुआ, ये जो क्वांटम बना है IT services के अंदर, ये एक्चुअली में कोविड नाइनटीन की वजह से बना है। और दूसरा जो सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर है IT, सभी IT companies में, कि इनकी इंफ्रास्ट्रक्चर कॉस्ट कम हो गई है। अब इन कंपनीज ने सीख लिया है कि कैसे हम लोग अपने एम्प्लॉइज से घर बैठे काम करा सकते हैं। तो ओवरऑल इनकी जो फाइनेंशियल बुक्स हैं वो सिर्फ अभी नहीं बल्कि आने वाले टाइम में भी आपको इसी तरीके से ग्रोथ करती हुई दिखाई देंगी, यानी कि इनका जो प्रॉफिट मार्जिन है वो कहीं ना कहीं बढ़ गया है। एंड अगर उसमें भी देखिए इनको काम ज्यादा मिलता है, जो बेसिकली अभी प्रेजेंट सिनेरियो है कि काम बहुत ज्यादा है कंपनीज के पास में, अगर वही सिचुएशन चालू रहती है तो मुझे ऐसा लगता है कि देखिए IT sector आने वाले 3 4 5 सालों तक इसी पेस के साथ में ग्रोथ दिखाता रहेगा। तो अभी की जो फिलहाल सिचुएशन है अगर आप देखें यहां पर, तो 18 तारीख को इसने नया 52 वीक हाई लगाया, जैसे हमने अभी स्टैट्स पर देखा, और उसके बाद में अगले दिन की जो कैंडल है वो हल्की सी नीचे आती हुई दिखाई दी है। लेकिन अगर आप ये चीज देखें कि पिछले कुछ ट्रेडिंग सेशंस का आरएसआई वैल्यू क्या आ रही है, तो वो अपने ओवरबॉट जोन में पहुंच चुका है और वहां से नीचे आ रहा है, यानी कि 80 के लेवल से पार जाके अब नीचे की तरफ आ रहा है। तो एक रिट्रेसमेंट मोड इसके अंदर चालू है। जैसा हमने ये रिट्रेसमेंट मोड देखा था उसी तरीके का ये रिट्रेसमेंट रह सकता है इसके अंदर। लेकिन कितना रिट्रेस होता है, कितना नीचे आता है, वो देखना होगा कि आरएसआई इसका कब यहां से आके रिवर्सल लेता है। पिछली बार देखिए जब ऐसा हुआ था जून एंड में, तो इसके आरएसआई ने 84, 84 के लेवल से और कहां तक की वैल्यू दिखाई थी, ये देखिए आप 53 तक की वैल्यू, यानी कि अप्रोक्सीमेटली 30 पॉइंट्स नीचे आया था, जबकि इसके स्टॉक प्राइस में कोई खासा इंपैक्ट नहीं पड़ा था। तो इसका स्टॉक प्राइस देखिए बेसिकली 1550, 1590 से गिर के एंड कहां तक वो आया मैक्सिमम 1532 तक। तो बहुत बड़ा कोई प्राइस ड्रॉप नहीं हुआ था, लेकिन आरएसआई बेसिकली क्योंकि एक कॉम्बिनेशन फैक्टर होता है जो प्राइस एंड वॉल्यूम के हिसाब से आपको इंडिकेट करता है कि स्टॉक प्राइस के अंदर, शेयर के अंदर कितना ज्यादा स्ट्रेंथ है, कितना ज्यादा मोमेंटम है। तो ये एक्चुअली में आपको मोमेंटम बताता है। तो इस वक्त मोमेंटम लूज हो रहा है, लेकिन ये कब वापस से रफ्तार पकड़ेगा इसका भी कहना मुश्किल है। लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि बहुत भारी गिरावट इस स्टॉक के अंदर कुछ भी नहीं होगी। एक सपोर्ट जो इमीडिएट मुझे आता हुआ दिखाई दे रहा है वो तकरीबन 1670 के लेवल्स पर आकर, आता हुआ दिखाई दे रहा है। तो 1670 रुपए तक रिट्रेसमेंट इस स्टॉक के अंदर आपको देखने को मिल सकती है। एंड यहां से डेफिनेटली ऊपर की तरफ अपनी जर्नी वापस से चालू करेगा। एंड तब तक देखिए इसका आरएसआई भी कहीं ना कहीं 50 के लेवल्स को टच करता हुआ आपको दिखाई दे जाएगा। तो एक बहुत कंफर्टेबल पोजीशन होगी अगर आप सोलह सौ सत्तर, सोलह सौ पचास रुपए तक अगर ये स्टॉक आता है वहां पर नई पोजीशंस ऐड करें। तो फिलहाल अभी के लिए इस स्टॉक के अंदर फ्रेश नई पोजीशंस मत ऐड कीजिए, एक बार देखिए 2 से 5 दिन ये स्टॉक किस तरीके का रिएक्शन दिखाता है। एंड अगर नीचे की तरफ आता है तो ये लेवल्स होने चाहिए सपोर्ट के जहां से ये रिट्रेसमेंट लेगा, और अगर ये रिट्रेसमेंट लेना चालू कर दे तब आपको नई पोजीशंस इस स्टॉक के अंदर ऐड करनी है। अगर आप लोगों ने टॉप पर पोजीशंस बना रखी है, कोई घबराने वाली बात नहीं है, बिल्कुल भी सेलिंग मत कीजिएगा लॉस में। ये स्टॉक बहुत जबरदस्त पोटेंशियल के साथ में इस वक्त कामकाज कर रहा है, बहुत जल्दी अपने नए 52 वीक हाई लगाएगा, यानी कि इन लेवल से भी ऊपर जाने के लिए बिल्कुल तैयार है। 1855, 1860 तक के लेवल्स इस स्टॉक के अंदर आते हुए दिखाई दे रहे हैं। तो जल्दबाजी मत कीजिए, थोड़ा सा इसको रिट्रेस अगर ये हो रहा है तो होने दीजिए। IT sector overall एक कम रिस्क वाला high rewarding stock, high rewarding sector actually बन चुका है। तो ओवरऑल ये व्यू है। देखिए यहाँ पर बहुत ज्यादा टेक्निकल्स कहने की जरूरत नहीं है क्योंकि सब कुछ यहाँ पर साफ दिखाई दे रहा है। तो एक नी जर्क रिएक्शन जिसको कहते हैं वो आपको इस न्यूज की वजह से जो बेसिकली आ जाइए वो देखने को मिल सकती है, but that is not a big issue for coming 1 month. तो ओवरऑल देखिए ये व्यू है मेरा INFOSYS लिमिटेड के ऊपर, जो एक बहुत ही अच्छी तरीके से अपने लेवल्स को कंडक्ट करते हुए नए 52 वीक हाई लगाते जा रहा है।
एंड इसका जो स्ट्रेंथ है वो भी यहाँ पर काफी मजबूत होती जा रही है। तो इस वीडियो में फिलहाल इतने, इस वीडियो को करते हैं यहीं पर ही पैक। ये वीडियो अगर आपको अच्छी लगी तो प्लीज मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। इससे पहले निफ्टी टुमारो की वीडियो मैं ऑलरेडी डाल चुका हूं, पीएनबी के ऊपर मैं वीडियो डाल चुका हूं, उन वीडियो को भी आप जाके बिल्कुल चैनल पर चेक कर सकते हैं। एंड मैं मिलूंगा आपसे अगले वीडियो में अगले स्टॉक के साथ। Till then thank you, bye bye.